आइए ना हमरे बिहार में, ठोक देंगे कट्टा कपार में। ये वायरल गाना आपने एक समय पर खूब सुना होगा। इस गाने को लोकसभा चुनाव के वक्त हम इसलिए याद कर रहे हैं क्योंकि ये गाना नेटफ्लिक्स पर आई जिस web series Khakee the Bihar chapter की है, उसका रियल विलन ने जेल से बाहर आते ही बिहार के एक बड़े नेता के खिलाफ लोकसभा चुनाव लड़ने की पूरी तैयारी कर ली है। टिकट भी पक्का हो गया है। यही कारण है कि उन्होंने नॉमिनेशन देने से पहले बासठ साल की उम्र में शादी कर ली है। आखिर कौन सी पार्टी इस रियल विलन को दे रही है अपना टिकट और चुनाव लड़ने से पहले उन्हें क्यों रचानी पड़ी शादी? चलिए जानते हैं पूरी खबर को। आईपीएस अफसर अमित लोढ़ा की किताब पर आधारित नेटफ्लिक्स की web series Khakee the Bihar chapter में एक कुख्यात अपराधी चंदन महतो को दिखाया गया है, जिस पर जेल ब्रेक करने से लेकर कई लोगों की हत्या का आरोप था। वेब सीरीज का चंदन महतो रियल लाइफ में कुख्यात अशोक महतो है। सत्रह वर्षों की सजा काटकर अशोक महतो 10 दिसंबर 2023 को जेल से बाहर आया है। उन पर नवादा जेल ब्रेक कांड और शेखपुरा के जेडीयू विधायक रणधीर कुमार सोनी पर जानलेवा हमला का आरोप था। वहीं 2005 में सांसद राजो सिंह की हत्या के लिए भी महतो गैंग को ही जिम्मेदार ठहराया गया था। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक कुछ दिनों पहले लालू यादव ने अशोक महतो को बुलाकर चुनाव लड़ने के लिए कहा। महतो चुनाव लड़ने के लिए तो तैयार हो गए, लेकिन उन्हें डर है कि कानूनी बाध्यता के कारण कहीं उनका नॉमिनेशन ना रद्द हो जाए, इसलिए उन्होंने लालू यादव की सलाह पर सेफ साइड खेलने के लिए शादी कर ली, ताकि अगर उनको टिकट ना मिले तो वे अपनी पत्नी को चुनाव लड़वा सके। बताया जाता है कि बासठ साल के अशोक महतो को पहले शादी के लिए लड़की नहीं मिल रही थी। खोजबीन के बाद लखीसराय के सूर्यगढ़ा प्रखंड अंतर्गत बंसीपुर हेमजापुर इलाके में एक लड़की मिली, जिसकी उम्र छियालीस वर्ष थी। लड़की के पिता हरिप्रसाद सहनी पीडब्ल्यूडी इंजीनियर थे। लड़की खुद दिल्ली की एक कंपनी में काम करती है और वहीं अपने पूरे परिवार के साथ रहती थी। लड़की का नाम अनीता है, जो समसबार कुर्मी समाज से आती हैं। अशोक महतो खुद धानुक कुर्मी समाज से आते हैं। ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि मुंगेर लोकसभा से अशोक महतो की पत्नी अनीता को आरजेडी चुनावी मैदान में उतार सकती है। आपको बता दें कि मुंगेर से जदयू के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह अभी सांसद हैं, उन्हें फिर से जदयू टिकट दे सकती है। इसलिए संभावना जताई जा रही है कि ललन सिंह के सामने अशोक महतो की पत्नी अनीता चुनाव लड़ेगी। दोस्तों, राजद अशोक महतो या उनकी पत्नी अनीता को इसलिए यहां से चुनाव लड़ाना चाहती है क्योंकि यहां पे धानुक, कोयरी और कुर्मी समाज के मतदाताओं की संख्या काफ़ी मानी जाती है। इसके साथ ही यहाँ पे यादव मतदाताओं का भी वर्चस्व है। ऐसे में जदयू के ललन सिंह को टक्कर देने के लिए अशोक महतो आरजेडी के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। अशोक महतो के नाम कई नरसंहार दर्ज हैं। इनमें सबसे भयावह है अफसर नरसंहार। साल 2000 की ग्यारह मई की रात के 11 बजे एक परिवार की हत्या कर दी गई थी। नुनूलाल सिंह का परिवार के 15 लोग छत पर सो रहे थे। अचानक 50 से 60 लोग आए और गोलियां बरसाने लगे। लगभग 8 मिनट में उसने 300 राउंड से अधिक फायरिंग की। जब माहौल शांत हुआ तो छत पर 11 लाशें थी। मरने वालों में 10 साल के बच्चे से लेकर 50 साल के बुजुर्ग तक थे। इसमें AshokMahto का नाम सामने आया था। साल 1990 के दशक के अंत में बड़ी संख्या में जातीय हिंसा के लिए महतो और उसके गिरोह को जिम्मेदार माना जाता है। बताया जाता है कि महतो और गैंगस्टर अखिलेश सिंह के बीच की लड़ाई ने Bihar के नवादा, नालंदा और शेखपुरा जिलों के 100 से अधिक गांवों को प्रभावित किया था। वहीं 2005 में सांसद राजो सिंह की हत्या के लिए भी महतो गैंग को ही जिम्मेदार ठहराया गया था। AshokMahto 2002 नवादा जेल ब्रेक कांड के लिए भी मशहूर हैं। AshokMahto और अक्षत सिंह को फल व मिठाई देने के बहाने दो दर्जन हथियारबंद बदमाश ने जेल पर चढ़ाई की थी। इस जेल ब्रेक कांड के दौरान तीन पुलिस अधिकारियों की हत्या कर दी गई थी, जिसका आरोप भी AshokMahto पर लगा था। नवादा जेल ब्रेक कांड के अलावा AshokMahto तत्कालीन विधायक रणधीर कुमार पर हमला के मामले में भी आरोपित थे। बता दें कि 22 अगस्त 2012 को तत्कालीन विधायक रणधीर कुमार नगर क्षेत्र शेखपुरा से अपने गांव मुरारपुर जा रहे थे। उसी समय उनके गांव जाने के मार्ग में विधायक पर केन बम विस्फोट हमला कर जान लेने लेने का प्रयास किया गया था। तो दोस्तों, ये थी AshokMahto की कहानी, जिनकी पत्नी को मुंगेर लोकसभा क्षेत्र से rjd चुनावी मैदान में उतार सकती है। आप क्या सोचते हैं, क्या वो चुनाव जीत पाएगी? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखिए। वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।